सो हेलो गाइस, अब जैसा कि हम लोग जानते ही हैं कि मार्वल और डीसी के अंदर हमने काफ़ी सारे स्किल्ड और बेहतरीन असैसिन्स देखे हैं और आज की इस वीडियो में इसी चीज़ के ऊपर अपन बात करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में मैं मार्वल और डीसी कॉमिक्स के ही 10 सबसे Deadliest Assassins को रैंक करने वाला हूं, जो सच में बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक निकल के आते हैं। अब लिस्ट में आगे बढ़ने से पहले ये चीज़ तुम्हें ध्यान देनी है कि मैंने इन कैरेक्टर्स को बेसिकली इस बेसिस से रैंक किया है कि वो एज एन असैसिन हमें कितने ज़्यादा डेडली देखने को मिले हैं, स्किलफुल देखने को मिले हैं। यानी कि इन कैरेक्टर्स को मैंने उनके स्ट्रेंथ और पावर के बेसिस पर रैंक नहीं किया है, जिसका मतलब अगर कोई कैरेक्टर लिस्ट में लास्ट पोजीशन पे है तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी निकल के नहीं आता है कि वो कैरेक्टर फिजिकली सबसे वीक है। साथ ही साथ काफ़ी टाइम पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी मार्वल और डीसी के सबसे बेस्ट मर्सनरीज को लेके, तो अगर उससे कुछ सिमिलर कैरेक्टर्स तुम्हें इस लिस्ट में भी देखने को मिल जाते हैं तो कंफ्यूज मत होना, क्योंकि कॉमिक बुक कैरेक्टर्स के हमें मल्टीपल ऑक्यूपेशंस देखने को मिलते ही रहते हैं। सो जितनी बकवास हो चुकी है तो without wasting any more time चलिए शुरू कर लेते हैं आज के अमेजिंग वीडियो को। नंबर टेन, एलेक्ट्रा। अगर देखा जाए तो एलेक्ट्रा हमें काफ़ी लीथल असैसिन देखने को मिली है, जो सच में काफ़ी ज़्यादा डेंजरस निकल के आती है, काफ़ी स्किलफुल निकल के आती है। ये डेयरडेविल की फॉर्मर लवर है और उसकी सबसे फियरसम एनिमी भी हमें देखने को मिली है। एलेक्ट्रा के स्किल्स सच में लाजवाब निकल के आते हैं, जिसकी वजह से वो मार्वल यूनिवर्स की ग्रेटेस्ट फीमेल असैसिन है। देखा जाए तो एलेक्ट्रा ने बंच ऑफ निंजास को आराम से डिफीट करके दिखाया है। वुल्वरीन जैसे पावरफुल म्यूटेंट को भी वो फाइट के अंदर पैरालाइज कर चुकी है, और तो और आयरन फिस्ट जैसे स्ट्रॉन्ग फाइटर के अगेंस्ट भी वो टो टू टो भिड़ चुकी है। ये सभी चीज़ें हमें दिखाती है कि एलेक्ट्रा का पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है, और तो और एज एन असैसिन वो काफ़ी ज़्यादा स्किलफुल निकल के आती है। वो किसी भी कह सकते हो कि कॉन्ट्रैक्ट को पीछे नहीं छोड़ती, और मोस्ट प्रोबेबली एलेक्ट्रा इस लिस्ट में बताए गए काफ़ी सारे कैरेक्टर्स से फिजिकल एट्रीब्यूट्स में भी काफ़ी ज़्यादा हमें बेहतरीन देखने को मिली है। नंबर नाइन, रेड हुड। अब अगर बात की जाए जेसन टॉड की, तो वो हमें बेसिकली बैटमैन का दूसरा रॉबिन देखने को मिला था, जिसे जोकर ने ब्रूटली मार दिया था, और उसके बाद वो रेजरेक्ट होके वापस आता है रेड हुड की आइडेंटिटी लेते हुए, where he was seeking vengeance for his former mentor. और उस बेसिस से अगर देखा जाए तो रेड हुड के कैरेक्टर के एंट्री के साथ ही उसने ये स्टैब्लिश कर दिया था कि वो कितना ज़्यादा डेंजरस है, जहां उसकी असैसिनेशन की स्किल सच में लाजवाब थी। वो एक काफ़ी ज़्यादा स्किलफुल पावरफुल असैसिन निकल के आता है। जहाँ अगर देखा जाए तो बेसिकली रेड हुड ने आसानी से रैश अल गुल के एक पावरफुल वर्जन को ओवरपावर्ड करके दिखाया था। वो बंच ऑफ निंजास को आसानी से असैसिनेट कर चुका है और ऑफ कोर्स मल्टीपल ओकेजन्स पे बैटमैन के साथ टो टू टो भी भिड़ चुका है। ये सभी चीज़ें हमें दिखाती है कि रेड हुड कितना ज़्यादा स्किलफुल है। और इसके अलावा भी अगर देखा जाए तो आगे चल के वो बैट फैमिली में रिटर्न करता है, एज एन एंटी हीरो हमें देखने को मिलता है और आउटलॉस की टीम भी खड़ा करता है, लेकिन एज एन असैसिन वो सच में हमें लाजवाब देखने को मिला था। नंबर एट, बुल्सआई। अगर बात की जाए बुल्सआई की तो ये हमें एक डेडली किलर देखने को मिला है जिससे प्रोफेशनल लोग हायर करते हैं किसी को भी निपटाने के लिए। Most of the people Bullseye को मर्सनरी के तौर पे जानते हैं, लेकिन उसकी असैसिनेशन स्किल्स भी लाजवाब निकल के आती है। उसकी लीथल प्रोजेक्टाइल वेपन्स, उसकी फ्लॉलेस एक्यूरेसी लिटरली बुल्सआई को एक डेडली फोर्स में कन्वर्ट कर देती है। साथ ही साथ ही is one of the most psychotic and sadistic character in the Marvel universe, जो चीज़ बुल्सआई को सच में लाजवाब दिखाती है। देखा जाए तो बेसिकली बुल्सआई ने एक सिंगल कार्ड की मदद से इलेक्ट्रा को चोक करके दिखाया है, बेसिकली डेडपूल के नेक को कट करके दिखाया है एक सिंगल स्ट्रॉ के साथ, साथ ही साथ बंच ऑफ लोगों को स्क्रूज के साथ वो जान से मार चुका है। ये सभी चीज़ें बेसिकली बुल्सआई की एक्यूरेसी, उसके स्किल्स को बहुत ही ज़्यादा शानदार दिखाती है और उसे बहुत ही ज़्यादा डेडली दिखाती है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो बुल्सआई जेसन और इलेक्ट्रा के कंपेरिजन में हमें एक ज़्यादा डेडलियर असैसिन देखने को मिला है। Number seven, lady Shiva. बात की जाए अगर लेडी शिवा की तो वो हमें कह सकते हो कि एक बहुत ही ज़्यादा डेडली असैसिन देखने को मिली है, जिसे डीसी कॉमिक्स के अंदर अर्थ पे हर कोई जानता है। उसके असैसिनेशन स्किल्स से हर कोई रूबरू है। जहां देखा जाए तो इसका अंदाज़ा तुम इसी चीज़ से लगा सकते हो कि लेडी शिवा कितनी ज़्यादा डेडली होगी कि उसने बैटमैन को ट्रेन किया है, साथ ही साथ टिम ड्रेक के रॉबिन को भी ट्रेन करके दिखाया है। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो लेडी शिवा एक बहुत ही बेहतरीन फाइटर तो है ही, लेकिन उसके असैसिनेशन स्किल भी बहुत ही ज़्यादा डेडली निकल के आती है। जहाँ देखा जाए तो उसने बैटमैन को मल्टीपल ओकेजन्स पे बराबरी की टक्कर दी है, जो कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है। उसने कैट वुमेन को ईजिली डिफीट करके दिखाया है। साथ ही साथ जब वो प्रेग्नेंट थी तो उसने डेविड केन जैसे पावरफुल फाइटर को आराम से डिफीट करके दिखाया था। ये सभी चीज़ें उसे बहुत ही ज़्यादा डेडली बना देती है और उसकी असैसिनेशन स्किल के तारीफें तुम्हें बैटमैन जैसा कैरेक्टर भी करते हुए नजर आ जाएगा, जिसकी वजह से लेडी शिवा एक काफ़ी फियरसम असैसिन निकल के आती है डीसी यूनिवर्स की। Number six, Deadpool. अब डेडपूल के बारे में हर कोई जानता है, जहां वेड विल्सन बेसिकली एक फॉर्मर टेस्ट सब्जेक्ट था वेपन एक्स प्रोग्राम का, जिसके मदद से उसे उसका रीजनरेटिव हीलिंग फैक्टर मिला, जिसकी वजह से प्रैक्टिकली डेडपूल तो मर नहीं सकता है, लेकिन डेडपूल सच में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन फाइटर और असैसिन है। Most of the people Deadpool को उसके मर्सनरी स्किल्स की वजह से जानते हैं, जिसमें अगेन वो बेटर है, बट एज एन असैसिन भी वो हमें काफ़ी ज़्यादा डेडली देखने को मिला है। जहाँ अगर देखा जाए तो डेडपूल ने ऐसे कैरेक्टर्स को असैसिनेट करके दिखाया है जो कह सकते हो कि मल्टीपल टाइम टेलीपोर्ट हो सकते थे। साथ ही साथ वो मोस्ट ऑफ द टाइम कई बार मून नाइट के साथ भी फाइट में भिड़ चुका है और इवन टास्क मास्टर जैसे स्किल्ड फाइटर के अगेंस्ट उसे बराबरी की टक्कर भी दे चुका है। ये सभी चीज़ें डेडपूल को बहुत ही ज़्यादा कैपेबल बना देती है। लेकिन साथ ही साथ जो चीज़ डेडपूल की सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त निकल के आती है वो ये है कि डेडपूल बिल्कुल अनप्रिडिक्टेबल है, जिसकी वजह से उसकी असैसिनेशन स्किल्स सच में लाजवाब निकल के आती हैं और यही चीज़ उसे काफ़ी ज़्यादा डेडली भी बना देती है। Number five, टास्क मास्टर। अब अगर बात की जाए टोनी मास्टर की, तो बेसिकली टास्क मास्टर बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त कैरेक्टर है जो एक चलता फिरता चीट कोड है, क्योंकि टास्क मास्टर के पास ये एबिलिटी निकल के आती है कि वो विथ टाइम किसी के भी कॉम्बैटेंट स्किल्स को, फाइटिंग स्किल्स को रेप्लिकेट कर सकता है इंस्टेंटली, यानी उसे कॉपी कर सकता है। जो चीज़ टास्क मास्टर को एक बेहतरीन हेंचमैन, एक बेहतरीन असैसिन, एक बेहतरीन मर्सनरी, एक बेहतरीन हिटमैन बना देती है। और इसी वजह से कह सकते हो कि टास्क मास्टर बहुत ही ज़्यादा डेडली है और इस वजह से उसकी असैसिनेशन स्किल्स भी हमें लाजवाब देखने को मिली है, जहां उसको टक्कर दे पाना ही किसी कैरेक्टर के लिए बहुत बड़ी चीज़ निकल के आ जाएगी। देखा जाए तो टास्क मास्टर कैप्टन अमेरिका जैसे कैरेक्टर को धूल चटा चुका है, साथ ही साथ according to Spiderman task master के रिफ्लेक्सेस उसके बराबर के निकल के आते हैं। इतना ही नहीं, वो मार्वल कॉमिक्स के कुछ और भी डेडली असैसिन्स को लेजिट आंख बंद करके डिफीट कर चुका है फाइट में। और ये सभी चीज़ें काफ़ी अच्छे तरीके से हमें दिखाती हैं कि टास्क मास्टर की कैपेबिलिटी सच में बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो एक काफ़ी ज़्यादा डेडली असैसिन निकल के आता है। नंबर फोर, लोबो। अब लोबो एक काफ़ी ज़्यादा क्रेजी और अनप्रिडिक्टेबल कैरेक्टर है, who is also one of my favourite from this list. जहां अगर देखा जाए तो जितने बाकी कैरेक्टर्स की अपन ने बात की उन्हें तो अर्थ पे लोग जानते हैं एक डेडली असैसिन के तौर पे, बट लोबो को डिफरेंट डिफरेंट गैलेक्सीज में जाना जाता है कि वो कितना ज़्यादा क्रेजी और डेडली है, जहां वो एक बाउंटी हंटर है, एक असैसिन है और एक मर्सनरी निकल के आता है, जो हमें एक इमॉर्टल और अनस्टॉपेबल बीइंग देखने को मिला है। लोबो ने अपने ही प्लैनेट की स्पीशीज़ को इंटायरली ख़त्म करके दिखाया था। वो लिटरली ऐसे वेपन्स कैरी करता है जिसके मदद से फिफ्थ डायमेंशनल इम्स को जान से मारा जा सकता है, और जिन्हें लोगों के बारे में थोड़ा बहुत भी पता होगा वो ये जानते ही होंगे कि वो कितना बार सुपरमैन से भी भिड़ चुका है। ये सभी चीज़ें लोगों को इस लिस्ट का सबसे पावरफुल कैरेक्टर तो बना देती है, बट सिंस वो चीज़ों को ज़्यादा सीरियसली नहीं लेता, इसी वजह से उसकी असैसिनेशन स्किल्स हमें कुछ कैरेक्टर्स के कंपेरिजन में थोड़ी नीचे देखने को मिली है और वो मोस्ट लाइकली एक बाउंटी हंटर की तरह ज़्यादा अपीयर होता है, बट फिर भी वो एक काफ़ी डेडली कैरेक्टर है, काफ़ी क्रेजी असैसिन निकल के आता है। नंबर थ्री, पनिशर। अब पनिशर यानी कि फ्रैंक कैसल हमें एक फॉर्मर यूएस मरीन वेटरन देखने को मिला था, जिसकी फैमिली के डेथ के बाद वो एक ऐसे रास्ते पे निकल गया जिससे वो कभी वापस नहीं आ पाया। पनिशर एक विजिलेंटे है, लेकिन वो अपने एनिमीज़ को बहुत ही बुरी तरीके से जान से मारता है, जिसके वजह से ही बेसिकली पनिशर बहुत ही ज़्यादा डेडली असैसिन निकल के आता है। उसकी वेपनरी, उसकी हैंड टू हैंड स्किल्स, सच चीज़ें उसे बहुत ही ज़्यादा इनक्रेडिबली कैपेबल बना देती है, जिसकी वजह से वो हमें एक नियरली फ्लॉलेस असैसिन देखने को मिला है, बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड देखने को मिला है। उसने डेडपूल जैसे कैरेक्टर को डिफीट करके दिखाया है, हैंड टू हैंड कॉम्बैट के मामले में वो डेयरडेविल को पीछे छोड़ चुका है, साथ ही साथ वो वुल्वरीन जैसे म्यूटेंट को भी ह्यूमिलिएट कर चुका है। ये सभी चीज़ें भी अगर काफ़ी नहीं हैं तो बेसिकली उसकी असैसिनेशन स्किल्स उसे कह सकते हो कि बहुत सारे माफियाज, गैंग्स वगैरह को भी उसके अगेंस्ट खड़ा करने से सौ बार सोचती है, और उसी वजह से वो हमें एक बहुत ही बेहतरीन असैसिन देखने को मिला है जो सच में काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है। नंबर टू, Deadshot. Deadshot Suicide Squad के कोर मेंबर्स में से एक निकल के आता है, जो वर्ल्ड के सबसे ग्रेटेस्ट असैसिन्स में से एक है, जिसे मोस्टली जाना जाता है उसके एक्सपर्ट मार्क्समैनशिप की वजह से, उसके निशाने के लिए, जहां वो कभी भी चूकता नहीं है और अपने डॉटर को प्रोटेक्ट करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है, जिसकी वजह से डेडशॉट एक बेहतरीन मार्क्समैन है, एक बेहतरीन मर्सनरी है, लेकिन इन सब के ऊपर से वो एक ऑसम, एक डेडली असैसिन निकल के आता है, जहां देखा जाए तो उसकी स्किल सच में लाजवाब है। एक सिंगल बुलेट से वो इंटायर मिलिट्री हेलीकॉप्टर्स को टेक डाउन कर सकता है। डेथ स्ट्रोक के स्किल्स को वो मैच कर चुका है मार्क्समैनशिप के मामले में। साथ ही साथ डेड शॉट कई सारे मोमेंट पे बैटमैन को अच्छी टक्कर भी दे चुका है और ये सभी चीज़ें ये दिखाती है कि डेड शॉट बहुत ज़्यादा केपेबल है। उसकी असैसिनेशन स्किल्स उसे बहुत ही ज़्यादा डेडली बना देती है, सुसाइड स्क्वाड का सबसे डेडलीस्ट मेंबर बना देती है। बट अभी भी लिस्ट में ऐसा एक कैरेक्टर मौजूद है जो डेड शॉट को भी कह सकते हो कि असैसिनेशन के मामले में थोड़ा पीछे रख छोड़ देता है। Finally number one, Deathstroke. Deathstroke comic book history का ना ही सिर्फ सबसे ज़्यादा बेस्ट मर्सनरी निकल के आता है, बट साथ ही साथ वो सबसे डेडलीस्ट असैसिन भी है। एक जेनेटिकली इंजीनियर्ड सुपर सोल्जर जो कह सकते हो कि अपने पीक ह्यूमन एट्रीब्यूट्स के साथ हर ह्यूमन को पीछे छोड़ सकता है, जिसकी असैसिनेशन स्किल्स उसे डीसी यूनिवर्स का मोस्ट फियर्ड असैसिन बना देती है, जो हमें टीन टाइटंस का आर्क नेमेसिस, नाइट विंग का आर्क नेमेसिस देखने को मिला है और कई मोमेंट पे वो बैटमैन से भी भिड़ चुका है। डेथ स्ट्रोक की एबिलिटीज, डेथ स्ट्रोक की स्किल्स सच में लाजवाब है, जहां वो एक सिंगल पेपर क्लिप से एक फ्लाई को बीच में से काट चुका है। वो लिटरली प्रिपरेशन के साथ इंटायर जस्टिस लीग के एक रोस्टर को टेक डाउन कर चुका है और तो और वो इतना ज़्यादा फियरसम है कि वो सुपरमैन से भी भिड़ चुका है। ये सभी चीज़ें डेथ स्ट्रोक को नेक्स्ट लेवल पे ला के रख देती है। डेथ स्ट्रोक की असैसिनेशन स्किल्स का सामना कर पाना मेरे ख्याल से कॉमिक बुक हिस्ट्री के किसी भी कैरेक्टर की बराबरी की बात निकल के नहीं आती है। He might not be the strongest assassin, but he is definitely the deadliest assassin in the comic book history. So guys, ये थी वीडियो डीसी और मार्वल के 10 सबसे डेडलीस्ट असैसिन्स को लेके। आई होप्स कि तुम्हें वीडियो पसंद आई होगी। अब अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि कोई और ऐसा असैसिन था जो इस लिस्ट में अपनी जगह बना सकता था लेकिन मैंने उसे मेंशन नहीं किया, तो नीचे comment सेक्शन में तुम लोग उसके बारे में बता सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को अपना थम्स अप देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे कहीं से भी अगर नया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब भी कर लेना। मेरे Instagram का भी लिंक तुमको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो मुझे वहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हो। मैं मिलता हूँ तुमसे ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, stay tuned, stay awesome.